सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को लाइक कर दीजिए बेल आइकन प्रेस कर दीजिए आए हैं आज एक नई वीडियो में नई टोपे के साथ आज हम लेकर आएं आपकी रॉयल एंफिल्ड क्लासिक 350 एंड इस्टेंडर 350 के लिए सेल्फ का बेरिंग किड्ड यहां पर हमारे पार कंप्लीट बेरिंग किड्ड है जिसके हम आपको अन्बॉक्सिंग दिखाएं को क् स्क्रीन पर वर्ट्सप नमपर देगा है वहाँ पर जाकर आप मैसेज कर सकते हैं और कर सकते हैं तो इस तरह से बॉक्स पैकिंग में आता है काफी अच्छी पैकिंग इसकी दी हुई है यहां पर आप देख सकते हैं बुलट इस पर लिखा हुआ है 350 क्लासिक एंड 350 इस्ट में आज आपको मिलने वाला है वीडियो में लास तक बने रही है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजे वीडियो को लाइक कर दीजे यहां पर आप देख सकते हैं इस तरह से इसकी वर्किंग होती है सेल्फ की बेरिंग किड है तो यह चीथ है मेटल है उसकी क्वालिटी अच्छी तरह देख सकते हैं काफी अच्छी क्वालिटी और फिनिशिंग आपको यहां पर देखने को मिलती है पर्फोमेंस भी काफी अच्छी आपको देखने को मिलती है इसका जो जैनुन बेरिंग आता है रोल इन फील्ड का वो एप तोनों ही परडम सिंगल सिंगल भी खरीज सकते हैं एंड जो छोड़ा वाला पाट है उससे आप अलग भी ले सकते हैं हैं अंड क보िड भी ले सकते हैं तो सभी आधा से आपको मिल जाता है इस तरह इस तरह इसमें जो रोलर बेhr chronic है वो दिये हुए हैं तो काफी वेट है आप इसका जो वेट देखेंगे काफी अच्छा वेट है इसमें सेम आपको जैनुवन जितना ही वेट इसमें मटेरियल में मिलने वाला है यहां पर आप देख सकते हैं सेल्फ के रोलर किट इसमें लगी हुई है तो एक कम्प्लीट सेल् सेरिंग रिपेरिंग किड होती है तो यह हमारे पास क्लासिक 350 के लिए एंड इस्टैंडर 350 दोनों का ही सेम होता है अब बात करते हैं इसकी प्राइजिंग की इसका प्राइज आपको मिलने वाला है और लिए टू थाउजन रूपीज 2,000 रूपे में आपको मिलने वाला है जबकि जो रॉयल इंफिल्ड का है वो आपका एप्रॉक्स 7-8,000 के आसपास आता है तो बहुत ही रिजनेवल प्राइज आपको मिलने वाला है और करने के लिए स्क्रीन पर वर्टसप नमबर दिया हुआ है वहाँ पर जाकर आप हमें मैसेज कर सकते हैं और और कर सकते हैं क्योंपया थारी सुपते के लिएू